हेलो डियर स्टूडेंट, multimedia के इस लेक्चर नोट्स में आपका स्वागत है। जैसा कि आप लोग को पता होना चाहिए कि एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, तो आप लोग, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग पढ़ाई पे पूरा फोकस करिए और आप लोग पर सब्जेक्ट पे प्रॉपर प्रॉपर फोकस करिए। अगर आपको कोई दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है किसी टॉपिक में, तो आप जो रिलेटेड सब्जेक्ट के टीचर हैं आप उनसे संपर्क करिए, अपने डाउट क्लियर करिए। जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से क्लासेस चल नहीं पा रही हैं, तो इसकी वजह से आप लोग जितनी भी वीडियोस, जितने भी नोट्स प्रोवाइड कर किए जा रहे हैं, उनके थ्रू आप लोग अपनी स्टडी को कंटिन्यू करें और अच्छे तरीके से अपनी स्टडी पे फोकस करें। तो जैसा कि आपको पता है कि पिछले लेक्चर में हमने 2D animation के बारे में बताया था। आज हम इस वीडियो लेक्चर में हम 3D animation के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ इसमें हम वीएफएक्स, जिसको हम विजुअल इफेक्ट बोलते हैं, उसके बारे में भी आप आपसे हम बात करेंगे, उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को जो 3D, जैसा कि आप पिछला वीडियो हमने 2D में दिया था, आज हम 3D है, 3D animation के बारे में हम उम्मीद करते हैं कि इसमें जो हम कंटेंट डिलीवर करेंगे आपको आसानी से समझ आ जाएगा। बाकी अगर कोई डाउट्स होगा तो आप मुझे पर्सनल कॉल मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं 3D animation. 3D animation means three dimensional. 3D animation means three dimensional. ये 2D से बिल्कुल अलग होता है। 2D में होता है क्या, 2D एक ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल animation या सेल बेस्ड animation है, ठीक है। उसमें क्या होता है, उसमें हम किसी भी इमेज को, किसी कैरेक्टर, किसी ऑब्जेक्ट को अपने हाथों से ड्रा करते हैं, कलर फिल करते हैं, फिर उसे हम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में एनिमेट करते हैं। लेकिन थ्री, थ्री डी animation क्या होता है, three, three D animation is completely is in the computer base. जो थ्री डी animation होता है वो पूरी तरीके से कंप्यूटर बेस होता है। मीन्स कि three D, three D animation को बनाने के लिए, यानी कि थ्री डी animation में किसी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए, उसमें कलर फिल करने के लिए या फिर उसे एक साथ एनिमेट करने के लिए हमें कंप्यूटर का हेल्प लेना पड़ेगा। यानी कि हम उसको बनाने के लिए हम पूर, पू, पूरे तरीके से पूर्णतः हम उसमें कंप्यूटर का यूज हम करते हैं। यानी कि किसी ऑब्जेक्ट को अगर हमें डिज़ाइन करना है, क्रिएट करना है, ड्रा करना है, तो हमें कंप्यूटर का यूज करना पड़ेगा। अगर हमें कलर फिल करना है या उसको हमें एक साथ करके उस इमेज को, उस सभी इमेज को एक साथ करने के बाद उसे, उसे हमें रन कराना है, तो ये सारा प्रोसेस हम कंप्यूटर में ही करते हैं। यानी कि three D animation is a completely in the computer base. जो थ्री डी animation होता है वो पूरे तरीके से कंप्यूटर बेस होता है, ठीक है। अगला पॉइंट हमारा है, अगला पॉइंट है हमारा कि 3D animation is the process of taking a three three D object and getting at it to move, यानी कि सेकेंड पॉइंट करा कि 3D animation क्या है, एक three D, three, three D object को लेने या उसे मूव, मूव कराने का एक प्रोसेस है। यानी कि 3D animation में हम किसी ऑब्जेक्ट को 3D यानी कि 3D बनाते हैं, यानी कि 3D object लेते हैं और उसे क्या करते हैं, उसे मूव कराने के लिए और उसे प्राप्त करने का क्या एक प्रोसेस है, ठीक है, ये हो गया। अगला पॉइंट है in 3D there are three axis X Y Z, यानी कि 3D animation में हम 3D animation में हम ज्योमेट्रिक डेटा जिसको हम ज्यामिति बोलते हैं, यानी कि X Y Z three axis का यूज हम करते हैं, जबकि 2D में हम एक्स वाई एक्सिस का यूज होता है, ठीक है। जिसमें इसमें क्या होता है, इसमें जो जेड होता है यानी कि हमारा जेड होता है किसी भी ऑब्जेक्ट के डेप्थ यानी कि उसकी गहराई के बारे में बताता है। जैसे 2D में क्या होता है, 2D animation में केवल ऊंचाई और चौड़ाई में कैरेक्टर या ऑब्जेक्ट शामिल होते हैं, लेकिन 3D में क्या होता है, 3D में जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो, अ, ऊंचाई, चौड़ाई और डेप्थ के बारे में भी ऑब्जेक्ट के बारे में बताया जाता है। यानी कि 3D animation there are three axis, यानी कि 3D animation में थ्री एक्सिस का यूज किया जाता है, जहाँ पे जेड एक्सिस जो होता है किसी ऑब्जेक्ट के, आ, किसी ऑब्जेक्ट के डेप्थ यानी कि किसी ऑब्जेक्ट की गहराई के बारे में बताता है या किसी, आ, किसी भी ऑब्जेक्ट में डेप्थ शामिल होता है, ठीक है। अब कह रहा है कि a three D model, A 3D model can change properties such as position, rotation, shape and surface style. 3D model जो होता है यानी कि 3D animation में किसी भी ऑब्जेक्ट की, अ, ऑब्जेक्ट के पोजीशन को यानी कि उसकी स्थिति को, रोटेशन को, उसके शेप को या उसकी सरफेस स्टाइल को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है, जबकि 2D में नहीं होता है, ठीक है। यानी कि 3D model can change property such as position, rotation, shape और सरफेस स्टाइल, ठीक है, तो ये होता है। अब आगे बात करते हैं, animation comes in few different flavour. There is key frame animation where the animator manipulate the object on frame by frame basis. कह रहा है कि animation यानी कि 3D animation में कुछ टाइप्स होते हैं, यानी कि कुछ डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जिनमें क्या होता है, एक की, की फ्रेम animation होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, कि 3D animation में कुछ टाइप्स होते हैं, कुछ डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जिनमें एक क्या होता है, की फ्रेम animation होता है। इसमें एनिमेटर क्या करता है, किसी भी ऑब्जेक्ट को फ्रेम बाय फ्रेम, यानी कि फ्रेम बाय फ्रेम आप कोई भी इमेज बना है तो उसको क्या करेगा, फ्रेम बाय फ्रेम उसको मैनिपुलेट करेगा या उसमें कुछ कह सकते हैं कि कुछ बदलाव कर सकता है, ठीक है। तो animation comes in few different flavour. There is key frame animation where the animator manipulate the object on frame by frame basis. यानी कि 3D animation में कुछ टाइप्स होते हैं जिसमें की फ्रेम animation है और जिसमें एनिमेटर किसी भी ऑब्जेक्ट को फ्रेम बेस पे, यानी कि फ्रेम बाय फ्रेम, यानी कि फ्रेम बेस पे उसमें कुछ मैनिपुलेट कर सकता है, उसमें कुछ परिवर्तन कर सकता है, ठीक है। अब इसका अगला पॉइंट है animation is the type of optical illusion. कह रहा कि जो animation होता है वो क्या है, ऑप्टिमल इल्यूशन है। It is a process which is the see still picture move. कह रहा कि यह एक प्रोसेस है जिसमें हम किसी स्टिल इमेज को मूव करते हुए देखते हैं। स्टिल इमेज मतलब स्थिर इमेज, यानी कि वो स्टिल है, यानी कि स्थिर है। तो क्या है ऑप्टिकल ऑप्टिमल इल्यूशन क्या है, ये क्या है, एक प्रोसेस है जिसमें हम किसी स्टिल इमेज को मूव होते हुए देखते हैं, ठीक। It displaying still image one after another at the rate of twenty, twenty four picture per second. कह रहा है कि किसी भी स्टिल इमेज को 24 पिक्चर पर सेकेंड इसमें किसी भी इमेज को डिस्प्ले किया जाता है। ये अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम, अ, किसी भी इमेज को, अ, उसको डिस्प्ले कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो 25 भी कर सकते हैं, 26 भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हुआ। अब जो 3D animation होता है वो एक तरीके से रियलिस्टिक होता है, यानी कि एक तरीके से कैसा रियल हम मतलब वास्तविक आभास होता है हमें। तो हम कैसे 3D allow you to create realistic object, जो 3D होता है हम कैसे कहेंगे कि ये रियलिस्टिक है, यानी कि ये रियल है 3D object. यानी कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये जो वेल बना हुआ है ये पूरे तरीके से दिख रही है कि ये क्या है, ये रियलिस्टिक है, जबकि क्या है ये कंप्यूटर द्वारा हम ये डिजाइन की हुई, हुई है। लेकिन हमें जो क्या हो रही है, हमें एक तरीके से हम इसको देख पा रहे हैं कि ये जो वेल है, वेल मछली है, ये पूरी तरीके से क्या है, रियल हमें दिख रही है, यानी कि रियलिस्टिक ऑब्जेक्ट है। तो 3D object कैसे हम कह सकते हैं, अगर हमें कोई पूछता भी है कि हम 3D object को कैसे रियलिस्टिक कर सकते हैं, अब कैसे इसे आभास होगा, इसमें कुछ पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है object can be viewed from different cameras angle. हम इसमें ऑब्जेक्ट को डिफरेंट एंगल में हम इसको देख सकते हैं या इसको हम व्यू कर सकते हैं, उसको हम भाप सकते हैं, ठीक है।
दूसरा पॉइंट है object can be it from different direction, यानी कि हम इसे डिफरेंट डायरेक्शन में, हम किसी भी डायरेक्शन यानी कि एक्स वाई जेड एक्सिस, किसी भी एक्सिस पे हम इसके बारे में देख सकते हैं, ठीक है। Have texture made from appear solid, यानी कि इसमें जो, इसमें जो ऑब्जेक्ट बना होता है यानी कि वो एकदम रियलिस्टिक दिखता है, यानी कि वो सॉलिड दिखता है, एकदम रियल आभास होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हुई। अब इसके बारे में, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में जान लेते हैं। इसका एडवांटेज क्या है, जिसमें motion communication, motion communication means sorry motion communication होता है। इसमें एक तरीके से मोशन कम्युनिकेशन का यूज होता है, ठीक है। दूसरा है विजुअल अपील। विजुअल अपील का मतलब ये क्या है, रियलिस्टिक दिखता है, दिखने में क्या है, रियलिस्टिक है। टाइम is money, जैसा कि टू डी में इसका क्या था, ये डिसएडवांटेज था। अब हमें पता है कि हम थ्री डी को क्या कंप्यूटर बेस बनाते हैं, यानी कि क्या है, अगर कंप्यूटर से बनाएंगे तो इसमें क्या हो, हमारा टाइम ट्रेडिशनल की अपेक्षा टू डी की अपेक्षा कम खर्च होगा, ठीक है। गुड क्वालिटी मीन्स कि जो थ्री डी द्वारा जो डिज़ाइन की होती है वो क्या होती है, गुड क्वालिटी की होती है, अच्छी क्वालिटी होती है। अगला है इन डिमांड, यानी कि थ्री डी के आने से टू डी में कम डिमांड, यानी कि ये क्या है, डिमांडेबल है, हम कह सकते हैं कि इसका डिमांड ज़्यादा है क्योंकि ये मोर अट्रैक्टिव होता है और लोग इसे ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है, लिमिटेड एंड इमेजिनेशन होता है, यानी क्या है, इसके इमेजिनेशन वो लिमिटेड होती है, ठीक है। लैक ऑफ सिंपलसिटी, यानी कि क्या है, उसमें क्या होता है, टू डी में सिंपलसिटी होती है, लेकिन इसमें क्या है, इसको, इसको बनाना आसान नहीं होता, हर, हर एक पर्सन इसको वर्क नहीं कर सकता, इसे बना नहीं सकता है। प्रॉफिट एंड लॉस, कुछ मामलों में, कुछ फ्यू रीजन में इसमें प्रॉफिट भी होता है और लॉस भी होता है। अब हम बात करते हैं विजुअल इफेक्ट की। विजुअल इफेक्ट जिसे हम शॉर्ट में वीएफएक्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। विजुअल इफेक्ट बनाने के लिए, विजुअल इफेक्ट बनाने के लिए कंप्यूटर में उपलब्ध वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है, यानी कि वीएफएक्स को बनाने के लिए, यानी कि विजुअल इफेक्ट बनाने के लिए कंप्यूटर में उपलब्ध बड़े वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है। इस तकनीक का यूज हम फिल्मों में, आप फिल्म देखते होंगे, बहुत सारी फिल्म देखते होंगे, उस फिल्मों में इसका यूज होता है। हॉलीवुड मूवी में भी इसका यूज होता है, लेकिन अब बॉलीवुड में भी इसका यूज होने लगा है। आप शाहरुख, शाहरुख खान की रावण मूवी देखें, उसमें विजुअल इफेक्ट का यूज हुआ है। सलमान खान की किक देखिए, ऋतिक रोशन की क्रिस मूवी, इस तकनीक में वीएफएक्स का यूज हुआ है। हालांकि अब जो आने वाली बॉलीवुड मूवी भी है उसमें भी इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है।
क्योंकि इसमें अपने हिसाब से किसी भी सीन को बेहतरीन बनाया सकता है। यानी कि किसी भी आप बाहुबली मूवी देख पा रहे होंगे, इसमें क्या है, एकदम रियलिस्टिक विजुलाइज किया गया है। इसमें आप देख पाए रियल में लगता है कि रियल में ऐसा है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो आइए हम बताते हैं कि वीएफएक्स किस तरीके से वर्क करता है। अब वीएफएक्स में होता क्या है, वीएफएक्स में किसी भी एक तरीके से कह सकते हैं किसी भी भव्य सीन को कंप्यूटर में उपलब्ध बड़े वीएफएक्स वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है। लेकिन वीएफएक्स क्या है, कैसे काम करता है, किसी भी सीन का विजुअल इफेक्ट बनाने के लिए, किसी भी सीन, अगर हमें कोई मूवी बनाना है तो किसी भी सीन का विजुअल इफेक्ट बनाने के लिए पहले जो डायरेक्टर होता है और एक्टर द्वारा शूट कर लिया जाता है, यानी कि जहाँ पे, यानी कि जो भी मूवी में जो भी शूट करना है उसको क्या कर लिया जाता है, शूट कर लिया जाता है। जब एक्टर एक्टिंग करता है तो उसके पीछे ग्रीन या ब्लू कलर का बैकग्राउंड लगाया जाता है, जिसके बाद उसके बैकग्राउंड को बदलने में आसानी हो जाए। किसी भी सीन में एक्टर द्वारा एक्टिंग कर लेने के बाद अब उसे कंप्यूटर में उपलब्ध वीएफएक्स सॉफ्टवेयर में एडिट किया जाता है। वीएफएक्स सॉफ्टवेयर में उस ग्रीन या ब्लू बैकग्राउंड को बदलकर एक कह सकते हैं भव्य बैकग्राउंड बना देता है। इसे हम विजुअल इफेक्ट, ठीक है, विजुअल इफेक्ट कहते हैं, ठीक है। अब विजुअल इफेक्ट में क्या होता है, जैसे कुछ खतरनाक सीन होते हैं, कुछ मूवी में कुछ खतरनाक सीन होते हैं, कुछ इम्पॉसिबल कहते हैं ना कि कुछ बहुत खतरनाक सीन होती हैं हर मूवी में, तो वहाँ पे विजुअल इफेक्ट दिया जाता है। जैसे आप क्रिस मूवी में देखते हैं कि वो आ, आप बिल्डिंग से कई बिल्डिंग से कूद जाता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो क्या करता है, वो पीछे जब मूवी डाउनलोड सॉरी मूवी जब रिकॉर्ड करते हैं तो पीछे क्या बैकग्राउंड कलर लगा देते हैं, बाद में बी एफ एक्स सॉफ्टवेयर के द्वारा उसको एडिट कर लिया जाता है, ठीक है। कुछ बी एफ एक्स सॉफ्टवेयर है, यानी कि विजुअल इफेक्ट सॉफ्टवेयर, जिसमें HitFilm, Media Composer, After Effect, Fusion, Filmora, Smoke, Flame, Blender, Nuke, ZBrush, Motion Studio three D, Final Effect Complete, Norton, Real Flow, बहुत सारे थ्री डी इफेक्ट्स हैं। हम नोट्स में इसको प्रोवाइड कर देंगे और इसके बारे में आप समझ लीजिए, ठीक है। बाकी हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ आ गया होगा। आप लोग से पूरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग पूरे वीडियो को देखें, पूरे वीडियो को देखें, हर एक पॉइंट को समझें, इस हर एक पॉइंट को समझें। अगर किसी पॉइंट को समझने में आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कॉल या पर्सनल मैसेज करके उस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ों को पूछ सकते हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे, एग्ज़ाम आपको जल्द ही है, नज़दीक है, तो आप लोग पढ़ाई पे पूरा फोकस करें, टॉपिक को समझें, नोट डाउन करें, ताकि अगर आप नोट्स बनाए रहेंगे तो एग्ज़ाम एग्ज़ाम में आपको समझने में प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ आ, आ जाएगा और आप लोग पढ़ाई करिए। Thank you for watching.